चलें तो फिर 2.4 एक्सरसाइज पे कल हमने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाया था एक्सरसाइज 2.4 के लिए, और आज हम लोग स्टार्ट करते हैं 2.4। 2.4 के हैं पांच सवाल, ठीक। तो चलो लगाते हैं। कल हमने आप लोगों को शून्यांकों और गुणांकों में संबंध स्थापित करना, उनका सत्यापन करना बता दिया था सब लोगों को, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है? पहला क्वेश्चन कहता है 2.4 का कि सत्यापित कीजिए कि निम्न त्रिघात बहुपदों के साथ दी गई संख्या उनके शून्यांक हैं। प्रत्येक स्थिति में शून्यांकों और गुणांकों के बीच में संबंध भी स्थापित करना है या सत्यापित करना है संबंध को। देखो पहले क्वेश्चन का पहला जो दिया गया है क्वेश्चन वो है आपके पास में टू एक्स क्यूब और प्लस एक्स स्क्वायर माइनस पांच एक्स प्लस दो, ठीक। और तीन शून्यांक दिए गए हैं इनके, एक दिया गया है एक बटे दो, दूसरा है एक और तीसरा है माइनस दो। क्वेश्चन ने क्या कहा था पहले से समझ लें। सत्यापित कीजिए कि निम्न त्रिघात बहुपद के साथ दी गई संख्या उनके शून्यांक हैं, मतलब जो संख्याएं दी गई हैं वो उनके क्या हैं, शून्यांक हैं, और शून्यांकों और गुणांकों के बीच में संबंध भी सत्यापित कीजिए। देखो एक बटे दो, एक और माइनस दो, ये तीनों शून्यांक है, ऐसा हमें दिखाना है। अच्छा एक बात बताओ, कोई भी बहुपद का अगर कोई दिया गया मान शून्यांक होगा तो इसका मतलब यह है कि वो वैल्यू अगर हम इस बहुपद में रखेंगे तो बहुपद का मान कितना आएगा, जीरो। कितना आएगा? अगर बहुपद का मान जीरो आ जाता है तो दिया गया x का मान बहुपद का शून्यांक है, और अगर शून्य नहीं आता तो नहीं है। तो सबसे पहले हमने मान लिया मान लिया कि ये अल्फा बीटा गामा है, ठीक है। तो चलो देखते हैं, ये एक बटे दो, एक और माइनस दो, ये है, इसके शून्यांक है या नहीं है। अगर मान लो हम कि इसको पी एक्स माने, इसको क्या माने, पी एक्स, एक बहुपद है उसको हम पी एक्स माने, पी एक्स बराबर लिखें दो x cube plus x square minus पांच एक्स प्लस दो, और हम x बराबर सबसे पहले ले रहे हैं एक बटे दो, x बराबर क्या, तो एक बटे दो पर अगर हम बहुपद का मान निकालना चाहते हैं, ये त्रिघात बहुपद का, तो दो गुणा x का मान कितना आ जाएगा, एक बटे दो, घन है तो क्या कर देंगे, घन, प्लस स्क्वायर है तो वन बाई टू का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस पांच गुणा एक्स, एक्स का मान वन बाई टू प्लस आ गया दो, राइट।
अब दो जो कहते हो गया, एक बटे दो का घन करेंगे, एक का करेंगे, एक आएगा, दो का करेंगे, आठ आएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, दो का घन तो जानते हो ना, हाँ, प्लस एक बटे दो का वर्ग करेंगे तो चार, माइनस पांच बटे दो प्लस का दो हो जाएगा। ठीक है, दो से ऐसे काट दिया, कितने बार कट गया, चार, दो चौको आठ। अब हम लघुत्तम लिए लेते हैं चार, और चार लिया हमने तो चार से चार कट गया तो एक बचा, फिर चार से चार में भाग चला गया तो एक बचा, दो से चार में भाग चला गया तो दो बचे, दो का गुणा हो गया पांच में, पांच दूनी दस और चार दूनी आठ, आठ और एक नौ और एक दस, प्लस के कितने हो गए दस और माइनस के कितने हो गए दस, बटे में कितने आ गए चार, बराबर क्या आ गया जीरो। इसका मतलब क्या हुआ, एक बटे दो इस त्रिघात बहुपद का एक शून्यांक है। यहां लिखेंगे अतः x बराबर एक बटे दो एक शून्यांक है। अब चेक करेंगे एक को कि एक शून्यांक है कि नहीं है, दिया गया, ऐसे ही चेक करेंगे, एक रखेंगे फिर माइनस दो को चेक करेंगे। चलो तो हम यहाँ पर अब निकालते हैं पी एक का मान। देखो पी एक्स बराबर इतना बहुपद है तो पी एक का मान निकालेंगे तो x के स्थान पे क्या कर देंगे बेटा, एक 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 रख देंगे, मतलब दो ये है x की घात तीन plus one x square minus पांच गुणा एक प्लस दो, जहां जहां x था वहां वहां हमने एक रख दिया। एक का घन करेंगे एक ही आएगा, एक का गुणा दो में करेंगे दो आ जाएगा, प्लस का एक आ जाएगा, माइनस पांच एक माइनस के पांच, प्लस का हो गया दो, दो दूनी चार और एक, अच्छा चार और एक आठ, चार और एक पांच होते बेटा, माइनस पांच बराबर जीरो। मतलब भैया पी वन का मान भी क्या आया, जीरो आया। यहाँ पे लिखेंगे अतः x बराबर एक बटे दो एक शून्यांक है। चलो ए, एक बटे दो नहीं एक, x बराबर एक भी एक शून्यांक हो गया। अब माइनस दो को चेक करते हैं तो हम निकालेंगे p माइनस दो का मान, तो यहाँ रखेंगे भाई दो माइनस दो का घन प्लस एक्स स्क्वायर मतलब माइनस दो स्क्वायर माइनस पाँच एक्स माइनस पाँच गुणा एक्स, एक्स का मान माइनस दो प्लस दो, जो कर दो का घन करते हैं तो माइनस आठ आ जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ। विषम संख्याओं, अगर घात के रूप में विषम संख्या है तो वैल्यू अगर माइनस की है तो माइनस की आएगी, प्लस की है तो प्लस की रहेगी। लेकिन अगर पावर एक सम संख्या है एक सम संख्या है तो वैल्यू हमेशा धनात्मक आती है, चाहे ऋणात्मक हो चाहे धनात्मक हो। दो दूनी चार, देखो समघाते थी इसलिए प्लस का चार आया। पांच दूनी दस, माइनस माइनस प्लस, प्लस दो, आठ दूनी सोलह, दस और चार चौदह और पंद्रह और एक सोलह। लो भाई ये भी जीरो हो गया, सोलह ये भी जीरो हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि x बराबर माइनस दो भी एक शून्यांक है। ठीक, तो इसको हम एक काम कर लेते हैं, अल्फा बराबर लिख लेते हैं, पहला क्या था एक बटे दो, और बीटा लिख लेते हैं एक, और गामा लिख लेते हैं माइनस दो। अल्फा बीटा गामा ये होगा तीनों शून्यांक, एक अल्फा एक बीटा और एक। अच्छा, आप शून्यांकों और गुणांकों में संबंध स्थापित करना है तो सबसे पहले हम इस बहुपद की तुलना करेंगे और गुणांकों को निकालेंगे, यानी ए बी सी के मान निकालेंगे। चलो तो यहां पर हम लिखेंगे दो x cube plus x square minus पाँच एक्स प्लस दो की तुलना a x cube plus b x square plus c x plus d से। ये इक्वेशन अपन ने नोट करी, कल वही तो बताए थे, कल वही तो बताए थे जो इनके बेसिक कॉन्सेप्ट थे संबंधों में सत्यापन करना है ना, द्विघात का भी बताया था, त्रिघात का भी बताया था। ठीक, तो इससे अगर हम तुलना करेंगे तो ए बराबर कितना आएगा अपना दो, बी बराबर कुछ भी नहीं है तो एक, सी बराबर माइनस के पांच बेटा, और डी बराबर दो। नंबर एक, अब हम सत्यापित कर रहे हैं तो पहले एक सूत्र होता है alpha plus beta plus gamma बराबर माइनस बी बटे ए। ठीक है, अल्फा का मान है दो धन बीटा का मान, सॉरी अल्फा का मान है एक बटे दो धन बीटा का मान है एक धन गामा का मान है माइनस दो बराबर माइनस बी का मान है एक, ए का मान है दो। चेक करते हैं ये दोनों आपस में बराबर आते हैं कि नहीं। एक बटे दो प्लस वन माइनस दो बराबर माइनस एक बटे दो, दो अलगतम ले लिया तो दो से भाग दो में दिया, एक बार जाएगा एक का गुणा एक में हो जाएगा, फिर यहाँ पर कुछ है नहीं है तो दो का गुणा हो जाएगा दो एकम और दो दूनी बराबर माइनस एक बटे दो, दो और एक तीन प्लस क्या होगा, चार में से तीन गए तो माइनस एक बटे दो बराबर माइनस एक बटे दो, यानी पहला संबंध सत्यापित हुआ, बराबर है पहला संबंध। अब जरा दूसरे संबंध की बात करते हैं तो दूसरा संबंध था अल्फा बीटा धन बीटा गामा धन गामा अल्फा और बराबर होता है सी बटे ए। तो अल्फा का मान एक बटे दो और बीटा का मान एक, धन बीटा का एक और गामा का माइनस दो, धन गामा का माइनस दो गुणा बीटा का अल्फा का एक बटे दो। सी का मान है आपके पास में माइनस पाँच और ए का मान है आपके पास में दो। ये बन गया एक बटे दो, दो एकम दो और दो से दो करिए तो माइनस का एक और बराबर माइनस पाँच बटे दो, दो और एक तीन, माइनस पाँच बटे दो, दो लगतम ले लो तो ये कितना जाएगा वन माइनस दो तीन छः, दो तीन छः, माइनस पाँच बटे दो। देख लो माइनस पाँच बटे दो बचा कि नहीं, ये भी सत्यापित हो गया। अब एक और सत्यापित करना था, तीसरा ये होता है त्रिघात में तीन सत्यापन होते हैं। अल्फा बीटा गामा बराबर माइनस डी बटे ए होता है, अल्फा का मान एक बटे दो दिया है गुणा बीटा का मान एक दिया है और गामा का मान माइनस दो दिया है, माइनस डी का मान दो दिया है और ए का मान भी दो दिया है। देखो ये दो से दो कटे तो एक बचा, माइनस का एक में गुणा करा एक आया, यहाँ पे भी दो से दो कटे तो क्या आया माइनस एक। यहाँ पे लिख, यहाँ पे लिख देंगे अतः गुणांकों व शून्यांकों के मध्य सत्यापन हुआ। आई पूरी बात समझ में कि किस तरीके से सत्यापन करना है। तो फाइनली हमको करना क्या है, हमको ये करना है कि जो एक जो बहुपद हमें मिले आगे जो भी वैल्यू दी गई है उसको एक एक बार रख के देख लो जीरो आ रहा है कि नहीं। अगर जीरो आ रहा है तो दिए गए बहुपद के शून्यांक है वो, और जीरो नहीं आ रहा है तो शून्यांक नहीं है। और फिर इससे तुलना करा दो तो ए बी सी के माना जाएंगे, और जब ए बी सी के माना जाएंगे तो हम सत्यापन कर लेंगे, ठीक है।